एक जंगल में एक मीनू चिड़िया अपने पति मानो चिड़े के साथ अपने घर में रहा करती थी। मीनू चिड़िया और मानो चिड़े की अभी नई नई शादी हुई थी। मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा अपनी शादी के बाद एक दूसरे के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश रहा करते थे। उस ही जंगल में एक कालू कौवा अपनी पत्नी प्रिया कौवी के साथ रहता था। कालू कौवे और प्रिया कौवी की भी अभी नई नई शादी हुई थी, लेकिन कालू कौवा अपनी पत्नी के साथ बिल्कुल भी अच्छा व्यवहार नहीं किया करता था। एक दिन प्रिया कौवी अपने पति कालू कौवे से कहने लगती है,
अरे कालू, हमारी शादी हुए अभी कुछ ही दिन हुए हैं, लेकिन तुम मुझे अभी तक कहीं पर घुमाने नहीं लेकर गए हो। चलो घुमाने की बात तो दूर, तुम तो मुझसे अच्छे से बात भी नहीं करते हो कभी कालू कौवे।
अरे तो तुम क्या चाहती हो, मैं क्या तुम्हें सिर्फ हर वक्त घुमाता ही रहूं कहीं ना कहीं? और हाँ, एक बात बताओ, अब मैं और कितने अच्छे से बात करूं तुमसे? ये बात मैं तुमसे अच्छे तरीके से ही कर रहा हूँ। तुम तो ये शुक्र करो कि मैं कम से कम तुमसे बात तो कर रहा हूँ, वरना मैं तो तुमसे बात भी ना करूँ।
अरे कालू, मेरा ये मतलब तो बिल्कुल भी नहीं था। देखो वे मानो चिड़ा मीनू चिड़िया का कितना ख्याल करता है, और तो और उसकी इज्जत भी किया करता है।
अरे तो फिर जाओ उधर ही रह लो ना उस मानो चिड़े के पास, मेरे साथ क्यों रह रही हो तुम?
बस ऐसा कहकर वे कालू कौवा गुस्से में अपने घर से बाहर चला जाता है। अब वे प्रिया कौवी कालू कौवे की वजह से काफ़ी ज़्यादा उदास होकर मीनू चिड़िया के पास आ जाती है।
अरे प्रिया कौवी, क्या हुआ? तुम इतनी उदास क्यों लग रही हो? तुम इतनी उदास होकर बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हो प्रिया कौवी। अरे मीनू चिड़िया, मैं तुम्हें क्या बताऊं, वे कालू कौवा मेरी बिल्कुल भी इज्जत नहीं करता है, मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं रखता है वो, बस हर वक्त मुझे बातें ही सुनाता रहता है। मैं क्या बताऊं, मुझे ही पता है मैं उस कालू कौवे के साथ कैसे गुजारा कर रही हूँ। अरे प्रिया कौवी, पता नहीं वे कालू कौवा तुम्हारे साथ ऐसा क्यों करता है, लेकिन मानो चिड़ा तो मेरे साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता है। मानो चिड़ा तो मेरा बहुत ही ज्यादा ख्याल रखता है, और तो और वे मानो चिड़ा मुझे दिन ब दिन शॉपिंग पे भी ले जाता है। अरे लेकिन मेरा पति ऐसा नहीं है ना, वे बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं रखता है। तुम मेरी बात नहीं समझोगी, चलो छोड़ो, मैं अपने ही घर चली जाती हूँ वापस।
ऐसा कहकर वे प्रिया कौवी वापस अपने घर की तरफ चली जाती है। अब वे प्रिया कौवी रोज मानो चिड़े और उसकी पत्नी मीनू चिड़िया को खुश देखकर जलने लगती है। एक दिन प्रिया कौवी मीनू चिड़िया की जलन में आकर सोच रही होती है,
अरे ये मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा कितने खुश रहते हैं एक साथ। मुझसे तो ये बिल्कुल भी देखा नहीं जाता है। मुझे अब इनका कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। अब मैं एक काम करती हूँ, मैं इन दोनों के बीच में भी लड़ाई करवा देती हूँ। अगर मैं ऐसा नहीं करवाऊंगी तो मैं इन्हें खुश तो देख नहीं सकती हूँ।
बस यही सोचकर प्रिया कौवी मानो चिड़े के पास उसके घर में आ जाती है।
अरे प्रिया कौवी, क्या हुआ? तुम यहाँ क्यों आई हो? मीनू चिड़िया तो घर पर नहीं है, वो बाहर काम से गई हुई है। अरे मानो चिड़ी, ये तो और भी अच्छी बात है, मुझे तो वैसे भी तुमसे ही बात करनी थी कुछ। हाँ हाँ प्रिया कौवी, बोलो बोलो, तुम्हें क्या बात करनी है मुझसे? अरे मानो चिड़े, तुम देखो मीनू चिड़िया का कितना ज्यादा ख्याल रखते हो, लेकिन फिर भी मुझे समझ नहीं आता है वे मीनू चिड़िया तुम्हारी सभी पक्षियों से बुराई क्यों करती है। अरे प्रिया कौवी, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो? मीनू चिड़िया ने आखिर ऐसा भी क्या बोल दिया है मेरे बारे में? अरे मानो चिड़े, तुम्हारी पत्नी मीनू चिड़िया सभी पक्षियों से कहती है कि मानो चिड़ा बहुत ही ज्यादा जालिम है, वो मुझे मारता भी है और मेरा बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता है। वे सभी पक्षियों के सामने ऐसे ही झूठ बोलती रहती है तुम्हारे बारे में। अरे नहीं नहीं प्रिया कवि, मुझे तो नहीं लगता कि मीनू चिड़िया ऐसा बोल सकती है। देखो ना, मैं तो उस मीनू चिड़िया का कितना ख्याल रखता हूँ, मुझे तुम्हारी बात पर यकीन नहीं है, मीनू चिड़िया ऐसा नहीं बोल सकती। अरे पर मानो चिड़े, तुम ये भी तो सोचो, मुझे तुमसे झूठ बोलकर आखिर क्या ही मिल जाएगा।
प्रिया कौवी की बात सुनकर मानो चिड़ा सोचता है कि क्या पता मीनू चिड़िया ने सच में ऐसा बोला हो। बस अब वे प्रिया कौवी मानो चिड़े को उल्टा सीधा बोलकर चली जाती है वहां से। फिर जब थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया घर में आती है तो मानो चिड़ा उससे कहने लगता है,
अरे मीनू चिड़िया, तुम जंगल के सभी पक्षियों से मेरे बारे में झूठ झूठ क्यों बोलती रहती हो? अरे मानो चिड़े, मैंने तो कितने दिनों से जंगल के किसी पक्षी से बात भी नहीं करी है, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो मुझसे?
बस फिर वे मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से कुछ भी नहीं छुपाता है और मीनू चिड़िया को प्रिया कौवी की सारी की सारी बातें बता देता है। मानो चिड़े की ये सारी बात सुनकर मीनू चिड़िया मानो चिड़े से कहने लगती है,
अरे नहीं नहीं मानो चिड़े, मैंने तो उस प्रिया कौवी से तुम्हारी तारीफ करी थी, बल्कि वो मुझसे कालू कौवे की बुराई कर रही थी।
मीनू चिड़िया की बात सुनकर मानो चिड़े की गलतफहमी दूर हो जाती है और अब वे दोनों दोबारा से खुश रहने लगते हैं।
मीनू चिड़िया और मानो चिड़े को अभी भी खुश देखकर वे प्रिया कौवी सोचने लगती है।
अरे मैंने तो सोचा था कि ये मानो चिड़ा मीनू चिड़िया को अपने घर से बाहर निकाल देगा, लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। उल्टा ये मानो चिड़ा और मीनू चिड़िया तो फिर से खुश रहने लग गए हैं।
बस फिर ऐसे ही कुछ दिनों के बाद एक दिन कालू कौवा नशे की हालत में अपने घर में आ जाता है।
अरे कालू कौवे, तुम सुधरोगे नहीं, घर में शराब पीकर आ गए हो तुम। तुमसे अच्छा तो वो मानो चिड़ा है, तुम पर आज मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है।
अरे प्रिया कौवी, आज तुम बहुत ही ज्यादा बोल रही हो। अब जाओ तुम मेरे घर से निकल जाओ, अब आइंदा कभी मेरे घर में मत आना तुम।
अरे कालू कौवे, तुम मुझे घर से मत निकालो, अगर तुम मुझे घर से निकाल दोगे तो मैं कहाँ जाऊंगी?
अरे ये सब मुझे नहीं पता, तुम कहीं पर भी जाओ, बस तुम मेरे घर से जल्दी निकल जाओ।
बस फिर क्या था, अब वे कालू कौवा अपनी पत्नी प्रिया कौवी को अपने घर से बाहर निकाल देता है। अब वे प्रिया कौवी जंगल में एक जगह पर बैठी सोच रही होती है।
अरे मैंने तो उस मीनू चिड़िया को उसके घर से निकलवाने का सोचा था, लेकिन ये तो उल्टा मेरे ही पति ने मुझे मेरे घर से बाहर निकाल दिया है। ये सब मुझे मेरी गलती की सजा मिल रही है। मुझे मीनू चिड़िया के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो रहने को घर भी नहीं है। रात हो जाएगी तो मैं कहाँ जाऊंगी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है अब मैं क्या करूं। लेकिन मैंने उस मीनू चिड़िया के साथ बहुत ही गलत किया है। मुझे उस मीनू चिड़िया के पास जाकर बस अब माफी मांगनी ही पड़ेगी। बस वह मीनू चिड़िया मुझे अब माफ कर दे, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए।
बस यही सोचकर वे प्रिया कौवी अब मीनू चिड़िया और मानो चिड़े के घर में आ जाती है।
अरे मीनू चिड़िया, तुम मुझे माफ कर दो। मेरा पति मुझे बिल्कुल भी खुश नहीं रखता था और तुम्हारा पति तो तुम्हें बहुत ज्यादा खुश रखता है, इसीलिए मैं तुमसे जलने लगी थी। बस इसीलिए मैंने तुम्हारे पति मानो चिड़े से आकर सब कुछ झूठ बोला था, इसीलिए तुम मुझे माफ कर दो। मैं तो चाहती थी कि मैं तुम्हें तुम्हारे घर से बाहर निकलवा दूं, लेकिन आज मुझे मेरी गलती की सजा मिल गई है। मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो। मेरे पति ने ही आज मुझे घर से निकाल दिया है, वो शराब पीकर आया था आज। अरे प्रिया कौवी, तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो। उस कालू कौवे ने तो तुम्हारे साथ ये बहुत ही बुरा किया है, लेकिन तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो। देखना, जब उस कालू कौवे को अपनी गलती का एहसास होगा तो वो जरूर तुम्हें वापस लेने आएगा और वह तुमसे माफी भी मांग लेगा। हाँ हाँ प्रिया कौवी, मीनू चिड़िया ठीक कह रही है। अब जब तक कालू कौवा तुम्हें वापस लेने नहीं आता है, जब तक तुम हमारे घर पर रह सकती हो।
बस फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजरने के बाद अब कालू कौवे को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वे कालू कौवा अब प्रिया कौवी से माफ़ी मांगने के लिए आ जाता है।
अरे प्रिया कौवी, मुझे माफ कर दो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा गलत करता था। मुझे शराब की भी बहुत ही बुरी आदत लग गई थी, लेकिन अब मैंने शराब भी छोड़ दिया है। अब मैं वो दोबारा से नहीं पीऊँगा कभी भी। बस अब तुम मुझे माफ़ कर दो प्रिया कवि, मैं आज के बाद तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं करूँगा। तुम अब मेरे साथ घर चलो वापस।
बस फिर वे प्रिया कौवी उस कालू कौवे को माफ़ कर देती है और कालू कौवे के साथ वापस चली जाती है। बस अब वे प्रिया कौवी और कालू कौवा भी दोनों एक साथ खुश रहने लगते हैं और अब ऐसे ही सब कुछ ठीक ठाक हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से प्रेरणा मिलती है कि हमें किसी की खुशी देखकर जलना नहीं चाहिए। ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है, जिस जंगल में सभी पक्षी अपने अपने घर बनाकर रहा करते थे। उस जंगल में मिट्ठू महाराज का राज्य था, जिसके कारण सब कुछ जंगल में ठीक ठाक चल रहा था। एक दिन मिट्ठू महाराज अपने महल में सभी पक्षियों को बुलवाते हैं।
अरे महाराज, हम सब पक्षियों को एक साथ यहाँ पर बुलवाने की कोई खास वजह है आपकी?
हाँ हाँ पक्षियों, आज मुझे आप सभी पक्षियों से एक ज़रूरी बात करनी है, इसीलिए मैंने आप सबको यहाँ पर बुलवाया है। अच्छा महाराज, तो फिर बताइए, आपको हम सब पक्षियों से एक साथ क्या बात करनी है?
हाँ हाँ महाराज, ऐसी भी क्या खास बात करनी है आपको हम सबसे, जो आपने हम सबको यहाँ बुलवाया है? जल्दी बताइए महाराज।
अरे पक्षियों, आप सब महाराज को बोलने तो दीजिए। महाराज कब से कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हैं, पर आप सब उन्हें बोलने ही नहीं दे रहे हैं।
अच्छा बस पक्षियों, आप सिर्फ तोते महाराज बोलेंगे और कोई भी नहीं बोलेगा। अब बोलिए महाराज, आपको क्या बात करनी है? अरे पक्षियों, मैं कब से आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ, पर आप लोग हैं क्या मुझे बोलने ही नहीं दे रहे हो। अब बस मैं बोल रहा हूँ, मैंने आप लोगों को यहाँ पर इसीलिए बुलवाया है। आप लोगों को तो पता ही है कि अभी हमारे जंगल में सर्दियों का मौसम आने ही वाला है और जंगल में सभी पक्षियों के घर इस काबिल नहीं है कि वे सर्दियों को बर्दाश्त कर सकें। आप सबके घर बिल्कुल भी अच्छे बने हुए नहीं हैं, आप सभी के घर में सर्दी जाएगी। इसीलिए आप सब पक्षियों को अब मैं कहता हूँ कि अब आप सभी पक्षी अपने नए लकड़ी के घर बना लें। नए लकड़ी के बने हुए घरों में आप सब पक्षियों को ठंड भी नहीं लगेगी और आप सब लोग आराम से सर्दियों में रह सकेंगे फिर। अरे अरे महाराज, ये आप क्या बोल रहे हैं? नए लकड़ी के घर बनाने में तो बहुत ही ज्यादा खर्चा हो जाएगा।
जी महाराज, ये कालू कौवा ठीक कह रहा है। अभी तो हम सब पक्षियों में से किसी ने भी दाने भी जमा नहीं किए हुए हैं लकड़ी के घर बनाने के लिए।
हाँ महाराज, आप खुद ही सोचिए, बगैर दानों के हम सब पक्षी कैसे अपने घर बनाएँगे?
महाराज, अभी तो शायद ही किसी पक्षी के पास इतने दाने होंगे कि शायद ही वो अपना नया घर बना सके।
अरे पक्षियों, आप सबको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं आपके जंगल का महाराज हूँ। मैं आप लोगों की मुसीबत हल कर लूँगा। आप लोगों के नए घर बनाने के लिए आज मैं आपको दाने दे रहा हूँ। बस आज मैं आपको जो दाने दूँगा, उन दानों से आप अपना घर बना लेना।
अरे महाराज, ये तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अगर आप हमें दाने देंगे तो हमारे तो आराम से नए घर बन जाएँगे। महाराज, आप बहुत ही अच्छे हैं। आप सच में हम सब पक्षियों का बहुत ज्यादा ही ख्याल रखते हैं। हाँ महाराज, मानो चिड़ा सही कह रहा है। आप हर मौसम में हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं होने देते हैं।
बस फिर अब तोते महाराज जंगल के सभी पक्षियों को दाने दे देते हैं घर बनाने के लिए। सभी पक्षी दाने लेकर अपने अपने घरों की तरफ चले जाते हैं। घर आते ही प्रिया कौवी अपने पति कालू कौवे से कहने लगती है,
अरे कालू, तुम बिल्कुल भी देरी मत करना घर बनाने में। सर्दियों का मौसम आने ही वाला है, बस तुम जल्दी से नया घर बना लो।
हाँ हाँ प्रिया कौवी, तुम्हें मुझे बताने की जरूरत नहीं है, मैं बना लूंगा नया घर।
अरे हाँ हाँ कालू कौवे, तुम मुझ पर गुस्सा क्यों कर रहे हो? मैं तो बस इतना ही बोल रही थी कि बस तुम जल्दी से घर बना लो, कहीं तुम इन दानों का कोई फजूल खर्च मत कर देना, फिर तोते महाराज दोबारा हमें ये दाने नहीं देंगे।
प्रिया कौवी के ये कहने से पहले ही उस कालू कौवे को तो महाराज के दिए हुए दानों पर लालच आ गई होती है।
अरे अभी तो वैसे भी सर्दियों का मौसम नहीं है। मैं एक काम करता हूँ, मैं इन दानों से अपने दोस्तों के साथ बैठकर मजे से पार्टी करता हूँ। फिर जब सर्दी आएगी जब तो मैं कहीं ना कहीं से नए घर का बंदोबस्त कर ही लूंगा।
दूसरी तरफ मीनू चिड़िया अपने घर में अपने पति मानो चिड़े से बोल रही होती है,
मेरी मानो चिड़े, तुम कल ही जाकर इन दानों से नए घर बनाने के लिए सामान खरीद कर ले आना। कल सुबह जंगल के सभी पक्षी बड़े बाजार जाएंगे लकड़ियाँ खरीदने के लिए, तुम भी उन्हीं के साथ चले जाना। अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, ठीक है ठीक है, कल सुबह ही मैं सभी पक्षियों के साथ चला जाऊंगा।
फिर अगले दिन सभी पक्षी सामान लेने जाने के लिए एक जगह पर जमा होते हैं। तभी Kabootar कहने लगता है,
अरे क्या हो गया है, ये कालू कौवा कहाँ रह गया है, अभी तक नहीं आया ये।
पक्षियों, उस कालू कौवे की वजह से तो हमें भी देरी हो रही है। अरे पक्षियों, अब ये तो उस कालू कौवे के घर पर जाकर ही पता लगेगा कि वे हमारे साथ जा भी रहा है या नहीं। मुझे तो नहीं लगता कि वे हमारे साथ जाने वाला है। देखो वैसे ही कितनी देर हो गई है, अभी तक तो आया नहीं वो। लेकिन फिर भी चलो पक्षियों, हम सब उससे जाकर पूछ लेते हैं, क्या पता उसे पता ही ना हो कि हम सब पक्षी एक साथ जाने वाले हैं, इसीलिए वो हमारे पास नहीं आया हो। अगर वो जाने का बोलेगा तो हम वहाँ से ही बड़े बाजार निकल जाएंगे एक साथ।
फिर मानो चिड़े के कहने पर अब जंगल के सभी पक्षी कालू कौवे के घर में आ जाते हैं।
अरे कालू कौवे, तुम अपने घर में इतने आराम से क्या बैठे हुए हो? सर्दियों का मौसम आने ही वाला है, तुम हमारे साथ लकड़ियां लेने नहीं जा रहे हो क्या?
अरे नहीं नहीं पक्षियों, आज मैं आप सभी के साथ नहीं जा पाऊंगा बड़े बाजार। आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मुझसे बिल्कुल भी कोई काम नहीं हो पाएगा आज, इसीलिए मैं आज आप लोगों के साथ नहीं जाऊंगा। लेकिन आप लोग मेरी चिंता मत करो, कल जैसे ही मेरी तबीयत थोड़ी ठीक होगी मैं खुद अकेला ही बड़े बाजार जाकर अपना सामान ले आऊंगा। इसीलिए पक्षियों, आप मेरी चिंता मत करो और आप लोग जाओ बड़े बाजार सामान लेने के लिए।
अरे अच्छा ठीक है ठीक है कालू कौवे, जैसी तुम्हारी मर्जी, हम तो जा रहे हैं भाई सामान लेने।
फिर सभी पक्षी वहां से बड़े बाजार सामान लेने के लिए चले जाते हैं। सभी पक्षियों के जाने के बाद जैसा कि कालू कौवे ने सोचा होता है कि वे उन दानों से अपने दोस्तों के साथ पार्टी करेगा, तो यही सोचकर वे कालू कौवा अपने दोस्तों की तरफ चला जाता है। बस वे कालू कौवा अपने दोस्त के साथ पार्टी करने में ही अपने सारे के सारे दाने ख़त्म कर देता है। फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजरने के बाद अब जंगल में सभी पक्षियों के नए घर बन जाते हैं। फिर एक दिन प्रिया कौवी कालू कौवे से कहने लगती है,
अरे कालू कौवे, सभी पक्षियों ने अपने नए घर बना लिए हैं, पर तुमने अभी तक हमारा नया घर नहीं बनाया है। देखो वैसे भी सर्दियों का मौसम तो आ ही गया है, इससे पहले कि और सर्दियां बढ़ जाएं, तुम नया घर बना लो हमारा।
अरे प्रिया कौवी, अभी जितनी ठंड हो रही है इतनी ठंड तो हम लोग बर्दाश्त कर सकते हैं ना। अभी कौन सा हमारे जंगल में बर्फ गिर रही है? अगर बर्फ गिरने लगेगी तो मैं अपना नया घर बना लूंगा।
फिर अगले ही दिन से जंगल में बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ जाती है और जंगल में अब तो बर्फ़ भी गिरने लग जाती है।
जंगल के सभी पक्षी अपने अपने घरों में आराम से रह रहे होते हैं, लेकिन उस कालू कौवे ने तो अपना नया घर बनाया ही नहीं होता है, जिसके कारण वे और उसकी पत्नी उस ठंड के अंदर एक दरख्त पर बैठे होते हैं, क्योंकि उनका पुराना घर तो बर्फ गिरने की वजह से टूट चुका था।
अरे कालू कौवे, अब मुझे पूरा यकीन हो गया है, तुमने जरूर वे दाने फजूल खर्च कर दिए होंगे, तभी तो तुमने हमारा नया घर नहीं बनाया है। तुम्हारी इस फजूल खर्ची की वजह से अब देखो हमें कितनी परेशानी हो रही है। देखो जंगल के सभी पक्षियों ने अपने घर बना लिए थे, वे कितने आराम से रह रहे हैं, लेकिन हम लोगों को देखो कितनी परेशानी हो रही है।
अरे प्रिया कौवी, तुम मुझे माफ कर दो। अब हम लोग एक काम करते हैं, हम मिट्ठू महाराज के पास चलते हैं, वे जरूर हमारी मदद करेंगे।
यही सोचकर वे दोनों अब महल में मिट्ठू महाराज के पास आ जाते हैं। प्रिया कौवी तोते महाराज के पास आकर उन्हें सब कुछ बता देती है और उनसे अपने लिए मदद मांगती है।
अरे तुम दोनों जरा रुको, पहले मैं जरा जंगल के सभी पक्षियों को यहाँ पर बुलाकर उनसे पूछता हूँ कि किस किस पक्षी ने अपना घर नहीं बनाया है।
फिर तोते महाराज जंगल के सभी पक्षियों को अपने महल में बुलवा लेते हैं।
अरे पक्षियों, आप सब मुझे बताओ कि आप सब पक्षियों में से किस किस ने मेरे दिए हुए दानों से अपना घर नहीं बनाया है।
अरे महाराज, आपके दिए हुए दानों से सभी पक्षियों ने अपने अपने घर बना लिए हैं।
जी महाराज, हम सब पक्षियों ने तो आपके दिए हुए दानों से अपने घर बना लिए हैं, बस कालू कौवा ही है, उसने ही अपना घर नहीं बनाया है।
हाँ महाराज, उस कालू कौवे ने जरूर आपके दिए हुए दाने फजूल खर्च कर दिए होंगे, तभी तो उसने अपना घर नहीं बनाया है।
अरे इसका मतलब है सिर्फ कालू कौवे ने ही अपना घर नहीं बनाया है और मेरे दिए हुए दाने फजूल खर्च कर दिए हैं। कालू कौवे, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। अब तुम पूरी सर्दी इस जंगल में ऐसे ही बाहर रहोगे, तुम्हारे पास कोई भी रहने को घर नहीं होगा। और हाँ, इसमें प्रिया कौवे की कोई गलती नहीं है, प्रिया कौवी मेरे महल में रहेगी बस।
फिर क्या था, अब उस कालू कौवे को पूरी सर्दी ऐसे ही जंगल में बिना घर के रहना पड़ता है। अब उस कालू कौवे को अपनी गलती की सज़ा मिल जाती है। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से प्रेरणा मिलती है कि हमें बिल्कुल भी फजूल खर्च नहीं करना चाहिए।